गांधी जी के मनाने के बाद पाकिस्तान नहीं गए। मेव मुसलमान इतिहासकार शैल मायाराम ने साल 2000 में एक लेख में लिखा, उन्नीस में भारत का बंटवारा होने के बाद मेवात रीजन में भी सांप्रदायिक दंगे हुए। उस वक्त अलवर और भरतपुर स्टेट में लगभग दो लाख मेव रहते थे। भरतपुर में इस दौरान तीस हजार मेव मारे गए। ये आधिकारिक आंकड़ा था। वहीं अलवर में मारे गए और विस्थापितों की संख्या का कोई आंकड़ा उपलब्ध नहीं है। इस दौरान जो लोग हिंसा से बच गए वे नूह, रेवाड़ी और सोहना के वेटिंग कैंपों में पहुंचे, जो उस वक्त पंजाब में था। वेटिंग कैंप में लोग तब तक रहते थे जब तक उन्हें पाकिस्तान भेज नहीं दिया जाता था। इसी दौरान अखिल भारतीय मेव पंचायत के सचिव और यूनियनिस्ट पार्टी के नेता अब्दुल हई ने कम्युनिस्ट नेता पीसी जोशी से बात की। माना जाता है कि जोशी ने कहा था कि केवल गांधी ही शांति ला सकते हैं। मेव मुस्लिमों के सबसे सम्मानित और प्रतिष्ठित नेता चौधरी यासीन खान के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने 20 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को दिल्ली के बिड़ला हाउस में गांधी जी से मुलाकात की। इस दौरान मेवों ने गांधी जी से कहा कि हम पाकिस्तान जाने के बजाय मरना पसंद करेंगे। इसी दौरान गांधी जी को घा से दहा आने का न्योता दिया गया। यहां पर भी भरतपुर और अलवर से आए मेव शरणार्थी रुके हुए थे।
इसके बाद गांधी जी घासेद्धा गांव पहुंचे। उन्होंने मेवों को देश की रीढ़ की हड्डी बताया और पाकिस्तान नहीं जाने की सलाह दी। इसके बाद करीब 50 फीसदी मेव पाकिस्तान नहीं गए। फिलहाल 20 लाख मेव मुख्य रूप से हरियाणा के मेवात जिले। अब के बाद गांधी जी घासेद्धा गांव पहुंचे। उन्होंने मेवों को देश की रीढ़ की हड्डी बताया और पाकिस्तान नहीं जाने की सलाह दी। इसके बाद करीब 50 फीसदी मेव पाकिस्तान नहीं गए। फिलहाल 20 लाख मेव मुख्य रूप से हरियाणा के मेवात जिले, अब नूह और राजस्थान के निकटवर्ती अलवर और भरतपुर में फैले हुए हैं। दोस्तों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद। rightindianews चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।